Now, chapter number 5, types of houses, house का मतलब होता है घर, अब हम पढ़ेंगे अलग-अलग तरह के घरों के बारे में Number 1, tent, tent क्या होता है? ये भी एक तरह का house होता है, लेकिन ये temporary house होता है जब आप कहीं बाहर जाते हैं, suppose आप कहीं पहाडों पर जा रहे हैं या फिर किसी पिकनिक पर जा रहे हैं तो आप tent का use करते हैं थोड़ा सा आराम करने के रहे The next one is igloo, igloo किस से बनता है? Snow से बनता है, बरफ के बने हुए घर को हम igloo कहते हैं Next one, flat. आजकल आप सब के घरों के आसपास flat होते हैं हम में से बहुत से लोग flat में रहते हैं Flat कैसा होता है? एक building होती है और उसमें बहुत सारे मकान होते हैं जिने हम flat कहते हैं आप देखिए, picture में एक building है, इसमें three flats हैं तीन घर हैं, तो क्या हैं ये तीन flats हैं? Now, hut. hut मतलब जोपड़ी hut क्या होती है? ये एक तरह का कच्चा house है ये हैं शहरों में नहीं देखने को मिलेगी आपको लेकिन गाउं में बहुत कम आपको आजकल hut देखने को मिलेगी The next one is duplex. डुपलेक्स कैसे मकान होते हैं? जो दो मनजिला होते हैं मतलब double, नीचे भी और उपर भी The next one is cottage Next, bungalow बहुत बड़ा घर होता है bungalow Mostly bungalow कहां होते हैं? बड़े-बड़े societies में भी bungalow होते हैं या फिर बड़े-बड़े शहरों में बंगले को बनाने के लिए बहुत सारी space की requirement होती है हमें Now, the next one is apartment Apartment भी एक तरह का घर होता है ये भी flat की तरह होता है आप ये देखी, यहाँ पर भी एक बहुत बड़ी building है उसमें क्या है? मकान बने होए हैं Different, different तो एक मकान को हम क्या कहते हैं? Apartment कहते हैं इस एक apartment में बहुत सारे लोग रहते हैं अलग-अलग घरों में Now, the time to do some questions Which type of house do you live in? आप किस तरह के घर में रहते हैं? आप को ये लिखना है आप flat में रहते हैं डुपलेक्स में रहते हैं बंगलो में रहते हैं या फिर apartment में रहते हैं तो आपको वो लिखना है अगर मुझसे पूछा जाए Then I will ride flat मैं कहां रहती हूँ? Flat में रहती हूँ Name your favorite house अपने favorite house का नाम लिखिये इतने सारे अभी houses के बारे में बढ़ा है तो आपको अपने favorite house के बारे में लिखना है I know इतनी सारी पिच्चर देखे सबसे favorite house कौन सा होगा? बंगलो सब चाहते हैं कि उनका घर बहुत बड़ा हो बच्चो एक चीज हमेशा ध्यान रखिये We have to keep our house clean हमें अपना घर हमेशा साफ रखना चाहिए चीजों को उनके सही जगां पर रखना चाहिए ओके?